Hello friends, welcome to my channel Truth Of Share Market. So discuss कर लेते हैं about stocks for fifth of September 2023। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें। स्टार्ट करते हैं with H D F C bank. H D F C bank ने जहाँ क्लोजिंग दी है ना, 1584 पे क्लोजिंग दी है। अगर 1585 के ऊपर जाता है तो आप बाय कर सकते हैं for the target of 1592.5 and then 1600। ठीक है, यहाँ पर एस एल हमें ज़्यादा बड़ा नहीं लेना, यहाँ पर हम एस एल लेके चलेंगे 1582, यानी 3 पॉइंट का एस एल लेके चलेंगे 1582। एंड अगर 1577.5 के नीचे जाता है तो सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी for the target of 1568 and then 1560। यहाँ पर जो एस एल बनेगा दैट इज़ 1582, यही एस एल रहे यहाँ पर भी रहेगा, that's your hard S L. अगर मान लो साइड वे ओपन और ऊपर जाए तो कैंडल का लो आपका सॉफ्ट एस एल रहेगा एंड नीचे जाएगा तो कैंडल का हाई आपका सॉफ्ट एस एल रहेगा। ठीक है, एंड अगर गैप अप ओपन हो, नीचे आए और ऊपर जाने लगे तो हमें यहाँ बाय करना है with our this S L. Similar way में अगर गैप डाउन ओपन हो, ऊपर आए और फिर नीचे जाने लगे तो यहाँ सेल करना है for with this S L. अब बात कर लेते हैं कि यार गैप अप तो ओपन हुआ बट इसी रेंज में वापस आ गया तो, तो हमें सेल करना है फॉर दिस टारगेट। ठीक है, जो भी कैंडल का हाई होगा वो आपका एस एल होगा। अब अगर बड़ा एस एल है तो फिर आप एक एक मिनट की कैंडल में डिवाइड कर लेना, उनके हाई को लेके चल लेना। ठीक है, so that's about H D F C bank. और ये गैप अप गैप डाउन अगर हो, गैप डाउन होके वापस रेंज में आए तो फिर इस टारगेट के लिए प्ले करेंगे। So that's about H D F C bank. बाकी में भी सेम वर्क करना है, बस लेवल डिफरेंट होंगे, तो लेवल डिस्कस कर लेते हैं। एक्सिस बैंक की बात करें तो nine nine eighty three point seven के ऊपर जाता है, ये दो कैंडल का हाई है ना, इसके ऊपर जाता है तो हम बाय करेंगे for the target of 990.5। ये एक अच्छी रेंज है ना, इसके ऊपर अगर सर्वाइव करता है, क्लोज कर देता है किसी दिन, तो फिर इसमें एक अच्छा गैप अप आपको देखने को मिलेगा। एंड uh, उसके बाद अगर हम देखें सेकंड टारगेट 998 रहेगा। अगर 980 के नीचे जाता है तो 975 एंड देन 968, ये टारगेट आपके रहेंगे। एस एल क्या लेके चलना है तो देखो 980.7 और सेकंड है हमारे पास 983.7। ठीक है, तो अगर 83.7 के ऊपर जाता है तो ये आपका एस एल होगा और इसके ऊपर जाता है तो ये आपका एस एल होगा ना, तो 3 पॉइंट का एस एल है, ये हमें यूज़ करना है। बात कर लेते हैं रिलायंस की। रिलायंस ने आज साइड वे ही मूवमेंट किया, काफ़ी कोशिश की बट क्लोजिंग नीचे ही हुई है। तो कल देखना ये है कि अगर इसके ऊपर क्लोजिंग देता है, ठीक है, या तो आप निकलने के बाद बाय करना चाहें तो बाय कर सकते हैं with this S L 2405। ठीक है, ये एस एल लेके चलें तो हाँ हम बाय कर सकते हैं, और इसके नीचे अगर जाता है तो हम सेल कर सकते हैं विद दिस एस एल। ठीक है, अब बात कर लेते हैं टारगेट क्या रहेंगे, तो 2430 फर्स्ट टारगेट रहेगा एंड 2443 आपका सेकंड टारगेट रहेगा। 2405 के नीचे जाता है तो 2386 एंड देन 2370, ये आपके टारगेट रहेंगे इन रिलायंस।
एस एल इसमें थोड़े बड़े रहेंगे तो इसको अवॉइड भी कर सकते हो। छोटे एस एल करने हैं तो सेवन पॉइंट का एस एल आप ले सकते हो, ठीक है। सेवन पॉइंट यानी टू फोर वन एट के ऊपर जाता है तो टू फोर वन वन आपका एस एल रहेगा और टू फोर ज़ीरो फाइव के नीचे आता है तो टू फोर वन टू आपका एस एल रहेगा। ये एक छोटा एस एल है, ठीक है, रीजनेबल है। एंड अगर नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम, so that is Infosys. Infosys ने लास्ट में अच्छा मूवमेंट दिया और उसी की वजह से निफ्टी में आपको मूवमेंट देखने को मिला होगा। अब बात कर लेते हैं Infosys का नेक्स्ट क्या रह सकता है, तो 14 अभी ये पॉजिटिव है। मैंने लास्ट टाइम पे भी ये डिस्कशन हुआ था कि हाँ अब मार्केट और Infosys पॉजिटिव है। कहाँ तक के लिए? मार्केट अभी 650 640 तक की रेंज के लिए पॉजिटिव है, 19,640। तो 640 के ऊपर फिर देखा जाएगा, है ना। वो 640 के ऊपर क्लोजिंग मिल गई तो फिर आपको फिर अच्छे लेवल देखने को मिलेंगे ऊपर। बट हाँ अभी 640 तक के लेवल हैं जो हाँ हो सकता है अचीव हो इस वीक में। अब बात कर लेते हैं Infosys की, तो 1470 के ऊपर अगर Infosys जाता है तो 1478 एंड 1486 ये टारगेट आपको ऊपर डायरेक्शन में देखने को मिलेंगे। 1461 के नीचे आता है तो 1454 एंड देन 1445 ये टारगेट आपको डाउन साइड में देखने को मिलेंगे। एसएल क्या लेके चलना है तो 1465 आपका एसएल रहेगा फॉर बाइंग साइड। एंड अगर मैं सेलिंग साइड की बात करूँ तो 1465 ही या 66 कर लेना, 1466 आपका एसएल रहेगा फॉर सेलिंग साइड, ठीक है। So that's your hard SL. Soft SL क्या है वो हम पहली स्लाइड में डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। गैप अप गैप डाउन होगा तो किस वे में करना है वो भी हम पहली स्लाइड में डिस्कस कर चुके हैं। बात कर लेते हैं एसबीआई की। एसबीआई की एक छोटी सी रेंज है, इसको अप्लाई करना है हमें 576 एंड 575, ठीक है। आपको अगर मान लो 76 के ऊपर मिलता है तो हम डेढ़ पॉइंट का एसएल, इन दोनों में ही आपको डेढ़ पॉइंट का एसएल लेके चलना है। 576 के ऊपर मिलता है तो 578.7 एंड देन 581 तक के टारगेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। 1.5 पॉइंट का आपका एसएल रहेगा। 575 के नीचे मिलता है तो 572 एंड 569 ये दो टारगेट रहेंगे। यहाँ पर भी 1.5 आपका एसएल रहेगा, ठीक है। So that's about S B I. S B I ने आज थोड़ा पॉजिटिव मूवमेंट दिखाया। TataMotors की बात करें, अभी TataMotors का मूवमेंट स्टार्ट नहीं हुआ है ना, जैसा मूवमेंट TataMotors में होना चाहिए वैसा नहीं हो रहा है ना, तो इसको फंसा के रखा है। कल देखना ये है कि 611 के ऊपर जाता है तो आपको 615 और इसके ऊपर जाने के बाद आपको एक अच्छा मूवमेंट दिखेगा 618, 625, 630 इस टाइप के, है ना। एंड अगर नीचे बात कर लें तो six zero seven point five के नीचे जाता है तो six zero four and six zero zero ये दो टारगेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में देखने को मिलेंगे। एसएल क्या लेके चलना है तो सिक्स ज़ीरो सिक्स वन ज़ीरो का आपका एस एल रहेगा for buying side and selling side भी सिक्स वन ज़ीरो का ही इसमें एस एल बनेगा आपको। So that's about TataMotors. TataMotors बिल्कुल साइड वे है अभी। अडानी की बात कर लेते हैं। अडानी में क्या है, अडानी देखो ये अगर वन आवर की कैंडल है, कितनी छोटी रेंज में इसने पूरा दिन निकाल दिया है ना। तो कल वेट करना है, टू फोर एट फाइव के ऊपर जाता है तो two five three six and two five eight eight ये दो टारगेट रहेंगे। टू फोर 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 के नीचे जाता है तो आपको two three seven six and इसके नीचे जाने के बाद एक बड़ा टारगेट मिलेगा टू टू एट थ्री का हमें, ठीक है। सो, बुलिश में अभी मूवमेंट स्लोली चल रहा है ना, वैसे भी न्यूज़ बेस्ड स्टॉक है, महीने में तीन चार बार इसमें आपको ट्रेड करना है, इससे ज़्यादा करना भी नहीं है ना। सो, uh, यहाँ पर एस एल क्या लेके चलेंगे तो S L two four seven zero होगा आपका for buying and two four six five होगा, नहीं so two four seven zero आपका होगा for selling and two four six five होगा for buying. That's your hard S L है ना। आई होप चीज़ें यहाँ तक क्लियर होंगी। अगर क्लियर हैं तो please like share subscribe, like और कमेंट कर दिया कीजिए ताकि क्लियर रहे कि हाँ आपको ये कैसा लग रहा है ना। So thank you.